Hello students, I am your science teacher of Classics. Today I will teach you chapter number 7. In last video, I will teach you this chapter till here. Head to truth. Okay, बटा, now I will start this chapter. Topic is growth. Our topic is growth. Growth means होता है ब्रदी. है न, living things में ब्रदी होने को हम growth बोलता हैं. ठीक है? Growth is a characteristic features of the living things. Growth, एक मदद सजीब जो हमारी things होती है, उनका एक लक्षर होता है. उनका ब्रदी होना. Both plants and animals grow in size. पोधे और plant, पोधे और animals. दोनों ही size में क्या करते हैं? प्रदी करते हैं, a baby grow up to be a young man. एक बच्चा किस में grow करता है? एक young man में? यानि कि नोजवान या फिर एक woman और रत में. ठीक है? Similarly, a small plant, जैसे मतब कि ये grow करता है, इसी तरीच से small plants also grow into a bigger plant. और एक छोटा पोधा किस में? बड़े पोधे में बदल जाता है, प्रदी करता है बड़े पोधे में. And finally, become a big tree. और वो कैसे last में? अंत में क्या हो जाता है? एक बड़े पोधे के रुप में, एक बड़े से पेड़े के रुप में वो बन जाता है. एक बड़ा पोधा last तक बन जाता है. There are difference in the growth of animals and plants. यहाँ पर एक अंतर है किस में? पोधों में और animals में. Animals usually stop growing when they reach a certain age. जब एक निशीद age पर पहुँच जाते हैं, कौन animals? यानि humans जब एक निशीद age पर पहुच जाते हैं, तो उनकी जो growth है, वो क्या होती है? रुप जाती है. For the example, humans stop growing at about the age of 18. जब वो 18 years के हो जाते हैं, कौन humans है ना? तो उनकी age क्या हो जाती है? उनकी जो growth है, वो क्या होती है? वो रुप जाती है. एक प्लांट की on growing throughout its life. और जो पोधा होता है, वो क्या है? जब तक उसका जीवन होता है, वो क्या करता है? ग्रो करता रहता है, बढ जाता है, वो कभी साइज में नहीं बढ़ता है, इन ए यूनिसेललर ओर्गनी और जो हमारे एक कोश के जीव होते हैं, लाइक अमीबा, है ना? जैसे की अमीबा, ग्रो वोड रिजार्ड इन इंक्रीज इन साइज और इट्स सिंगल सेल, है ना? तो वो कैसे एक कोश के होता है, ग्रो करते हैं, बट एन एलिफैंड लेकिन एक हाती, ग्रो टेक्स प्लेस कंसिडरली, लेकिन जो हाती होता है, वो क्या करता है, लाकातार बद्धी करता है, ठीक है? नेक्स टॉपिक इस मूव्मेंट, मूव्मेंट मींस होता है, गती, चैलन, इनको हम बोलते हैं, मूव्मेंट, लिविंग बिंग्स कैन मूव फ्रों वन प्लेस तो अनूदर प्लेस, है ना? जितनी भी सजीब चीजे होती है, वो क्या कर सकती है, मूव कर सकती है, एक स्था और अलग तरीके की जो मतब हमारे अनिमल्स होते हैं, वो अलग अलग तरीके से क्या करते हैं, मतब मूव करते हैं, यूजिंग डिफरेंट पार्स ओफ दियर बोडी, अपने बोडी के अलग अलग पार्स को यूज करके, वो डिफरेंट तरीके से मूवमेंट करते हैं, एक जो शाप होते हैं वो क्या करते हैं उनमार डैयंक कर चलते हैं ।द्ह कर चलते है जब करके मेझा कर चलते हैं उतले हैं तो जो भीन सिफ़ कर चलते हैं आप धीयों समस्जाहदर्स such as cat जैसे की आनिमाल जैसे की बिली है डोग मिन्स कुत्ता है और डियर मिन्स हीरन है have limbs to walk with और वो अपने limbs के त्रोग क्या करते हैं चलते हैं और वोक करते हैं यह सब लोको मोशन के नाम से जाना जाता है लोको मिन्स में लोको मोशन मिन्स भी चलनिया गति को ही हम लोको मोशन कहते हैं चीक है तो यह सब हमारे जो इतने भी हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं यह जो हमारी बाड़ी के अंदर मुव्मेंट होता है हम चलते हैं भूमते हैं ये सब क्या कहलाता है लोकोमोसन कहलाता है